प्यारे बच्चों, आज हम सीखेंगे कि छुट्टी के लिए आवेदन पत्र किस प्रकार से लिखा जाता है। यदि आपके घर में काम आ जाते हैं और आप स्कूल नहीं जा पा रहे हैं तो कैसे अपने pradhan pathak को आप छुट्टी के लिए आवेदन पत्र लिखेंगे। ठीक है, पत्र लिखने से बहुत कुछ फायदा होता है। पहला, आपका लेखन कौशल बढ़ता है और आपके pradhan pathak को ये सूचना मिल जाती है कि आप किस कारण से स्कूल नहीं जा रहे हैं। तो यहाँ पर हम दो दिन की छुट्टी के लिए आवेदन पत्र लिखेंगे। इसको लिखेंगे कैसे हैं, ध्यान से देखिएगा, बहुत सारी चीज़ को मैं बताऊंगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको एक ब्लैंक पेज लेना है, अर्थात कोरा पत्ता लेना है, जो आपकी स्कूल की कॉपी का हो सकता है या ब्लैंक पेज हो सकता है। अब यहाँ पर जो सबसे पहला लाइन है मार्जिन के बाजू में, यहाँ पर लिखना है सेवा में। क्या लिखेंगे? सेवा में। ठीक, अब ये पूरी लाइन को आपको छोड़ देना है, यहाँ पर और कुछ भी नहीं लिखना है। उसके पश्चात इसका जो जस्ट नीचे वाला लाइन है, यहाँ पर, यहाँ पर यहाँ से लिखना है श्रीमान pradhan pathak जी। यदि आपका स्कूल में जो हेड टीचर है वो पुरुष है तो pradhan pathak, और महिला है, मैडम है तो प्रधान पाठिका जी। उसके पश्चात इसके ठीक नीचे का जो लाइन है और इसी के सीधे में आपको लिखना है स्कूल का नाम जहां आप पढ़ाई कर रहे हैं, जैसे शासकीय प्राथमिक शाला नायकटाड़ एक उदाहरण है। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल बराबर है। अब अगला जो होता है, ये दोनों लाइन होने के पश्चात जो नीचे का जो लाइन है उसमें यहाँ से, जहाँ से आपने सेवा में शुरू किया है, ठीक उसके नीचे इस लाइन में लिखना है विषय। देख सकते हैं आ गया। अब विषय में आप क्यों आवेदन पत्र लिख रहे हैं उसको लिखना है, तो यहाँ लिखते हैं दो दिन की छुट्टी के लिए आवेदन पत्र, क्योंकि हम यहाँ पर जो आवेदन पत्र लिख रहे हैं वो दो दिन की छुट्टी के लिए। ठीक है, अब यहाँ तक होने के पश्चात ये जो बचा हुआ लाइन है इसको छोड़ देना है, इसमें और कुछ भी नहीं लिखना है। अब उसके ठीक नीचे जहाँ विषय का यह आया है अर्थात खत्म हुआ है, उसी से शुरुआत करके लिखेंगे महोदय। ठीक है, यदि मैडम होंगे तो महोदया। ठीक, अब उसके पश्चात ये लाइन को भी छोड़ देना है, इस लाइन में और कुछ भी नहीं लिखना है। अब जहाँ से महोदय खत्म हुआ है वहीं से ठीक नीचे लाइन पर यहाँ से शुरुआत करना है। सविनय निवेदन है कि मेरे घर में आवश्यक काम आ। अब देखिए इसके बाद और बचा हुआ है बात लिखना, काम आ लिखा हुआ है, इसके आगे का लिखने के लिए शुरुआत कहाँ से करना है, जो अगला लाइन है, अगला लाइन का जो यहाँ पे शुरुआत हो रहा है, शुरुआत वहीं से लिखना है। आ जाने के कारण मैं शाला आने में असमर्थ हूँ, अतः आप मुझे, देख सकते हैं यहाँ पर फिर से लाइन खत्म हो गया। तो अगले में जो है आपको यहाँ से शुरुआत करना है, शुरुआत से आप मुझे दिनांक छः आठ दो हज़ार चौबीस और सात आठ दो हज़ार चौबीस को दो दिन की। अब यहाँ पर देखेंगे ये छः तारीख का दिनांक है, उसके पश्चात है सात तारीख, छः और सात को लेना है। तो यहाँ पर हमने से नहीं लिखा है, जब दो से अधिक दिनों का लेते हैं तब से डालते हैं, दो दिन का लिखते हैं तो यहाँ पर और लिखते हैं, ठीक है। छः आठ दो हज़ार चौबीस और सात आठ दो हज़ार चौबीस को दो दिन की छुट्टी देने की कृपा कीजिएगा। अब यहाँ से आपकी बात पूरी हो गई। अब जो लाइन बचे उसको छोड़ देंगे, उसके ठीक नीचे लाइन में बीच में आप लिखेंगे धन्यवाद, ठीक। अब ये आपने अपनी बात रख दी। अब यहाँ से इस लाइन को भी छोड़ देंगे। अब नीचे लाइन में यहाँ से लिखेंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य। यदि आप छात्र है अर्थात लड़की हैं तो यहाँ पर शिष्य, और यदि आप छात्र हैं अर्थात लड़का है तो शिष्य। अब उसके पश्चात नीचे में आप लिखेंगे अपना नाम, जैसे कि यहाँ पर श्रद्धा यादव। उसके पश्चात कक्षा, कौन से कक्षा में पढ़ते हो, उसके पश्चात स्कूल का नाम। तो इतना लिखने के पश्चात आप जो है यहाँ पर अपने पालक का दस्तखत करवाइएगा, ठीक है, हस्ताक्षर करवाएंगे अपने मम्मी या पापा का या भैया का, और उसके पश्चात आप अपने दोस्त के माध्यम से इस पत्र को अपने स्कूल में भेज दीजिएगा। आपके शिक्षक बहुत खुश होंगे कि इतने अच्छे से आपने aavedan patra लिखा है। तो aavedan patra लिखने के पश्चात आपके शिक्षक ने आपको क्या कहा, ज़रूर कमेंट में बताइएगा और जुड़े रहिएगा Ujjwal lakshya यूट्यूब चैनल से। नमस्कार।